यदि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर इस ऑल के बटन को ज़रूर दबा दें। इसके बाद आपको नोटिफिकेशंस मिलने लगेंगे।
ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, साइंस में बार बार पूछे गए पिछले तीस सालों में रेलवे में, एसएससी में और पीएससी में आए हुए पचास क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए। ये क्वेश्चन जरूर लट लेना क्योंकि ये बार बार रिपीट हो रहे हैं, इसलिए प्लीज इसको याद कर लेना। चैनल पर पहली बार आया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो कर दीजिए लाइक। स्टार्ट करते हैं बिना देर के हुए वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? तो पॉजिट्रॉन की खोज सी डी एंडरसन एवं यू एफ हेस द्वारा की गई है। द्रव्यमान संख्या किसका योग होते हैं? तो द्रव्यमान संख्या तत्वों में उपस्थित प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन का योग होता है द्रव्यमान संख्या। एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्पिरिन का रासायनिक नाम एसिटिल सैलिसिलिक एसिड है। इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान केंद्र तमिलनाडु में स्थित है। तत्व का परमाणु क्रमांक किस पर किसकी संख्या होती है? तो परमाणु क्रमांक प्रोटॉनों की जो संख्या होती है वो परमाणु क्रमांक होता है तत्व का। कृत्रिम रूप से हरे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो कृत्रिम रूप से यदि फलों को आपको पकाना हो तो एथिलीन गैस का यूज किया जाता है। हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर है? तो हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट प्रयागराज, जिसको आप पहले इलाहाबाद बोलते थे, वहां पर स्थित है। सल्फर का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो सल्फर का परमाणु क्रमांक सोलह होता है। गेमैक्सेन किसका रासायनिक नाम है? तो गेमैक्सेन बोलते हैं बेंजीन हेक्साक्लोराइड को, याद रखिएगा, गेमैक्सेन बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ध्रुव पूर्णिमा तथा ध्रुव पूर्णिमा तथा आइरस क्या है? तो ध्रुव पूर्णिमा तथा आइरस जो है भारतीय शोध रिएक्टरों के नाम है। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा है। समस्थानिकों के रासायनिक गुण कैसे होते हैं? तो यदि समस्थानिक होंगे तो उनके रासायनिक गुण समान होने चाहिए। कक्ष स्थानों में वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न होता है, तो कक्ष स्थानों में वनस्पति के अपघटन के कारण मीथेन गैस उत्पन्न होती है, याद रखना मीथेन गैस। कलपक्कम प्रसिद्ध है किसके लिए? तो कल कलपक्कम जो है परमाणु शक्ति संयंत्र के लिए जाना जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। किसी परमाणु में घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की संपूर्ण ऊर्जा कैसी हो सकती है? <clears throat> तो किसी परमाणु में घूमते हुए संपूर्ण इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा कभी धनात्मक नहीं होगी, याद रखिएगा। प्रशीतक फ्रियोन क्या है? तो प्रशीतक जो फ्रियोन होता है, फ्रेयोन होता है आपका डाइक्लोरोमेथेन। बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन। लोहा और यूरेनियम में से विद्युत उत्पन्न करने के लिए मुख्य घटक कौन सा होता है? तो यूरेनियम मुख्य घटक के रूप में यूज किया जाता है विद्युत उत्पन्न करने के लिए। बोर मॉडल व्याख्या कर सकता है किसकी? तो बोर मॉडल जो है किसी भी परमाणु या आयन की व्याख्या कर सकता है जो केवल एक इलेक्ट्रॉन धारक हो।
ओजोन में क्या होता है? तो ओजोन में केवल ऑक्सीजन गैस होती है। ओजोन का क्या होता है रासायनिक सूत्र? ओ थ्री। एग्जाम में पूछा गया है। भारत में भारी जल कहां पर बनाया जाता है? तो भारत में भारी जल आपको पता है ना, D two, D two, deuterium oxide बोलते हैं डी टू ओ को, भारी जल को। ये ट्राम्बे में बनाया जाता है भारत में, याद रखिएगा। समभारिक क्या होते हैं? तो समभारिक का मतलब होता है समान द्रव्यमान संख्या और भिन्न भिन्न परमाणु संख्या वाले तत्वों को समभारिक बोला जाता है। मिथाइल आइसोसाइनेट से कौन सी त्रासदी हुई थी? तो भोपाल गैस कांड में, भोपाल गैस त्रासदी में मिथाइल आइसोसाइनेट लीक हुई थी, याद रखना। Saha institute of nuclear physics कहां पर स्थित है? तो Saha institute of nuclear physics Calcutta, Kolkata में स्थित है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सर्वप्रथम किसने की थी? तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सर्वप्रथम नील बोर द्वारा की गई थी। खाद्य परीक्षण के रूप में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? तो खाद्य परीक्षण के रूप में बेंजोइक एसिड का सोडियम लवण, इसका प्रयोग सबसे अधिक होता है। भारत के न्यूक्लियर रिएक्टर में प्रयुक्त क्या होता है मोस्टली? तो भारत के जो भी न्यूक्लियर रिएक्टर हैं उसमें मोस्टली जो है आपका यूरेनियम 238 प्रयुक्त होता है। एक्स किरणों की उत्सर्जन के विपरीत प्रभाव को क्या कहते हैं? तो एक्स किरणों की उत्सर्जन के विपरीत प्रभाव को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहा जाता है। उत्प्रेरक वह पदार्थ है जो <clears throat> तो उत्प्रेरक वह पदार्थ है जो अभिक्रिया की दर को बढ़ा देता है। Atomic minerals directorate for exploration and research कहाँ स्थित है? तो ये जो आपका इंस्टीट्यूट है ये स्थित है आपका हैदराबाद में, याद रखिएगा। कौन से कक्षक डंबलाकार होते हैं? <clears throat> डंबलाकार मतलब पता है ना डंबलाकार, तो कौन से कक्षक होते हैं? तो पी कक्षक डंबलाकार होते हैं, याद रखिएगा। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषक को मॉनिटर करता है? तो शैवाल एक ऐसा जीव है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है। हाइड्रोजन बम किसके, किसने विकसित किया था? तो हाइड्रोजन बम विकसित करने का श्रेय जाता है एडवर्ड टेलर द्वारा यह विकसित किया गया था। परमाणु कक्षाओं का अभिविन्यास किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो परमाणु कक्षाओं का अभिविन्यास नियंत्रित होता है चुंबकीय क्वांटम संख्या द्वारा। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। वायु प्रदूषकों में होते हैं क्या? तो वायु प्रदूषकों में मोस्टली आपकी गैसेस होती हैं और क्या होती हैं? और होते हैं आपके पर्टिकुलेट्स, मतलब विषाक्त गैस हैं, गैस प्लस विषाक्त गैस। हाइड्रोजन बम आधारित होता है, तो हाइड्रोजन बम अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया सिद्धांत पर आधारित होता है। उसमें संलयन होता है, लेकिन कैसा संलयन? जिसका नियंत्रित नहीं किया सकता, अनियंत्रित संलयन होता है। लाइमन श्रेणी में इलेक्ट्रॉन उच्च स्तर से किस स्तर पर वापस आते हैं? तो लाइमन श्रेणी में इलेक्ट्रॉन सबसे उच्च स्तर से के ऊर्जा स्तर पर जो है वापस आ जाते हैं।
रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह क्यों नहीं दी जाती है? तो रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह इसलिए नहीं दी जाती क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है पेड़ के द्वारा। पेड़ जो है कार्बन डाइऑक्साइड रात में छोड़ते हैं और दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के साथ ऑक्सीजन छोड़ते हैं। सूर्य तथा तारों में ऊर्जा उत्पादन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो सूर्य और तारों में ऊर्जा उत्पादन का सिद्धांत जो है एच ए बैथे इनके द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था। मोस्ट आईएमपी याद रखना। मुख्य कक्षा में कुल कक्षकों की संख्या कितनी होती है? तो मुख्य मुख्य कक्षा में कक्षकों की संख्या एन स्क्वायर होगी, याद रखिएगा। परमाणु रिएक्टर क्या होता है? तो परमाणु रिएक्टर एक आणविक भट्टी होती है, परमाणु रिएक्टर याद रखिएगा, भट्टी होती है, कौन सी भट्टी? आणविक भट्टी। हीलियम का स्पेक्ट्रम किसके बराबर होता है? तो हीलियम का स्पेक्ट्रम होता है आपका लिथियम आयन के बराबर, L I plus lithium ion के बराबर होता है, याद रखिएगा। गलियों में लगी मरकरी तथा सोडियम की लैंपें जलती हैं किस कारण से? तो उसके अंदर सोडियम लैंप के अंदर, मरकरी लैंप के अंदर आपका परमाणुओं का उत्सर्जन करती हैं, इसलिए जलती हैं वो, याद रखिएगा। तंबाकू का धुआं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है? क्योंकि तंबाकू के धुएं में निकोटीन पाया जाता है जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होता है। परा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण किसने किया था? तो परा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण करने का श्रेय जाता है जी टी सीबॉर्ग को, याद रखिएगा। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। प्रोटॉन की खोज किसने की है? तो प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने। अगला क्वेश्चन, सोलर सेल में उपयोग किया जाता है क्या? तो सोलर सेल में आपका सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। साइक्लोट्रॉन प्रयुक्त किया जाता है किस लिए? तो साइक्लोट्रॉन का प्रयोग होता है आपका प्रोटॉनों को त्वरित करने के लिए साइक्लोट्रॉन का प्रयोग किया जाता है। पेयजल में गामा उत्सर्जन समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि कैसे होती है? तो पेयजल में गामा उत्सर्जन समस्थानिक है या नहीं, प्रस्फुरण से इसकी पुष्टि की जाती है। और ये आज का आपका आखिरी क्वेश्चन, दृश्य किरणों एवं एक्स किरणें किसमें सर्वाधिक ऊर्जा होती है? तो दृश्य एवं एक्स किरणों में से एक्स किरणों में सर्वाधिक आपकी ऊर्जा होती है। एक आध क्वेश्चन और बचा हुआ शायद। हाँ, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं, तो प्रकाश वोल्टीय सेल आपके सौर सेल होते हैं। अरे वाह, एक क्वेश्चन और बचा है, ये है आपका आखिरी क्वेश्चन। कैडमियम और थोरियम में से परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता, तो आपको बता दें थोरियम परमाणु ईंधन की श्रेणी में आता है, थोरियम का यूज किया जा सकता है, यूरेनियम का तो यूज करते ही करते हैं, कैडमियम का यूज नहीं करते परमाणु ईंधन के रूप में। ये हो गए आपके 50 क्वेश्चन सुपरफास्ट, फटाफट करवा दिए मैंने 50 साइंस के क्वेश्चन। यदि वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, कमेंट करके बताइए आप जब तक विटामिन बी टू का रासायनिक नाम कमेंट करके बताइएगा जिसने पूरा वीडियो देखा। मिलते हैं अगले वीडियो में, प्लीज लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर दो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।